दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की लाइव क्लास में और इस लाइव क्लास में हम करने वाले हैं बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप सभी की जो एग्ज़ाम है उसकी तैयारी के लिए। इसमें हम करने वाले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखिए जो पहले आ चुके हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। आप सभी कमेंट करना, देखिए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो आंसर होगा ये होगा सी ऑप्शन, यानी कि राजस्थान। और देखिए सबसे छोटा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा। देखिए इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो ये योजना के तहत हुआ था, ये हुआ था माउंट बेटन योजना के तहत। देखिए ये योजना कब थी? देखिए ये थी उन्नीस सौ सैंतालीस की लॉर्ड माउंटबेटन योजना। अगर ये योजना पूछी पूछ ली जाए, देखिए क्रिप्स योजना ये थी उन्नीस सौ बयालीस की। देखिए और देखिए चैम्सफोर्ड योजना या चैम्सफोर्ड सुधार ये था उन्नीस सौ उन्नीस का। तो आप सभी देखिए बाकी ऑप्शन पे भी ध्यान रखना है आपको। और वेबल योजना ये थी उन्नीस सौ पैंतालीस की। तो देखिए आप सभी के क्लियर हो गए होंगे, आप इन सभी को नोट भी कर लेना। देखिए इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए टूटते हुए तारे के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आप सभी कमेंट करना तेजी से। देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा उल्का पिंड, ए ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद यहाँ पे आगे पृथ्वी के वायुमंडल में कौन सी गैस विपुल मात्रा में, विपुल का मतलब है यहाँ पे सबसे ज़्यादा, देखिए इसका आंसर हो जाएगा ये होगा ए आंसर इसका। और देखिए इससे भी इम्पोर्टेंट है कि आप इन सभी गैसों का पता होना चाहिए कितना कितना इनका जो है परसेंटेज है। देखिए अगर बात करें, देखिए सबसे पहले तो ये है सबसे ज़्यादा जो पाई जाती है नाइट्रोजन, फिर पाई जाती है ऑक्सीजन, फिर ऑर्गन, फिर सी ओ टू। इस तरीके से है। देखिए नाइट्रोजन कितनी है, तो नाइट्रोजन है अठहत्तर परसेंट है। ऑक्सीजन कितनी है, ऑक्सीजन होती है देखिए बीस पॉइंट नाइन फाइव परसेंट हो जाएगी ये, यानी कि लगभग इक्कीस परसेंट होगी। ऑर्गन की जो मात्रा है ये है zero point nine three percent, कितनी होगी जीरो पॉइंट नाइन थ्री परसेंट। और कार्बन डाइऑक्साइड ये है देखिए zero point zero three percent से लेके फोर परसेंट तक। आप इन सभी को नोट कर लेना, यहीं से क्वेश्चन देखिए अब आगे पूछा जा सकता है आपसे भी। देखिए इसके बाद आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच है, ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण। देखिए क्या हो रहा है ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण? ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी का तापमान जो है बढ़ रहा है। देखिए बी ऑप्शन इसमें राइट होगा, आप सभी कमेंट करना देखिए तेजी से। और देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव को जो है इसमें जो है ग्रीन हाउस प्रभाव या आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट इसको कहते हैं। इसी के साथ साथ देखिए अगर आपसे गैस पूछ ली जाए कौन कौन सी होगी, तो एक यहाँ पे लिख लेना आप जल वाष्प, जल वाष्प भी आएगा इसमें। इसके बाद यहाँ पे सी ओ टू भी होता है ग्रीन हाउस गैसों में, इसके बाद आपका मेथेन, आपका N two O nitrogen oxide और आपका होगा सी एफ सी। इसके बाद आपका होगा यहाँ पे ओजोन ओ थ्री। ये सभी गैसें आपसे पूछी, पूछ ली जाएगी कि ग्रीन हाउस गैस कौन सी है, इनमें से कौन सी नहीं है। ये सभी जो है ग्रीन हाउस जो है आपका वायुमंडल का जो तापमान बढ़ रहा है इन सभी के कारण बढ़ रहा है। देखिए इस गैस की जो संकल्पना दी थी ये दी थी 1824 में जोसेफ फोरियर ने, लिख लेना आप इसको। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सी ओ टू का सबसे ज़्यादा उत्सर्जन कौन कर रहा है, सबसे ज़्यादा कौन इसको निकाल रहा है, तो इसमें आएगा नंबर आएगा चीन का। कई बार पूछा है क्वेश्चन चीन का। देखिए इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी झील दुनिया की प्राचीनतम और सर्वाधिक गहरी ताजे पानी की झील है? यानी कि गहरी आपको याद रखनी है, आपको क्वेश्चन सही से पढ़ना है। गहरी कौन सी है, तो गहरी जो है ये है बेकाल, बी ऑप्शन इसमें सही होगा। देखिए अगर आपसे पूछ ले कि चिल्का झील, चिल्का झील है भारत की है, चिलकाऊ उड़ीसा की है, खारे पानी की झील है। और देखिए सुपीरियर क्या है, सुपीरियर है मीठे पानी की झील। अगर भारत की मीठे पानी की झील पूछा जाए तो वो हो जाएगी वुलर झील जम्मू कश्मीर की। इसी के साथ साथ जो भारत की झीलें है देखिए लोकटक मणिपुर की और आपका लोनार है महाराष्ट्र की, तो वे सभी याद कर लेना। और सांभर झील है राजस्थान की, तो इन सभी झीलों को आप याद कर लेना बाकी भी। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन, अधिकेंद्र शब्द किससे संबंधित है? अधिकेंद्र शब्द जो संबंधित है ये है भूकंप से। ए ऑप्शन इसका सही होगा, जल्दी से आप कमेंट करना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ क्वेश्चन और लिख लेना भूकंप से संबंधित, इससे बाहर एग्जाम में कुछ नहीं आएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए भूकंप क्या होते हैं, भूकंप होता है धरती के अंदर होने वाले हलचल या कंपन को कहते हैं। इसका उद्भव स्थान केंद्र कहलाता है और इसको किस प्रकार मापते हैं या किससे मापते हैं, तो मापती है रिएक्टर पैमाने से, रिएक्टर पैमाना या मार्केली स्केल, मार्केली स्केल से मापते हैं। तीन प्रकार की तरंग होती है इसमें, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक तरंग इसमें। इसके बाद यहाँ पे अगर आपसे पूछ ले जाए कि भूकंप प्रभावित क्षेत्र भारत के, तो देखिए कौन कौन से क्षेत्र आते हैं, गुजरात आता है और आपका इसके अलावा देखिए उड़ीसा के साथ साथ अभी देखिए 2019 में भी देखिए 10 से 12 बार जो भूकंप के झटके देखे गए वो देखे गए थे महाराष्ट्र में। इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, देखिए आठवां क्वेश्चन है, आप बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अलमाटी बांध किस नदी पर बना हुआ है? अलमाटी बना हुआ है, ये बना हुआ है कृष्णा नदी पर। देखिए इसके अलावा भी देखिए आपसे पूछ ले जाएगा हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध किस नदी पे बना है? हीराकुंड बना है महानदी, उड़ीसा में। देखिए इसी के साथ साथ भांगड़ा, भांगड़ा जो बांध है किस नदी पे है? सतलज नदी पे। टिहरी बांध भगीरथी नदी पे। रिहंद बांध जो है आपका रिहंद नदी पे है उत्तर प्रदेश में। इसी के साथ साथ देखिए आगे जो है ये है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भी, बाघ परियोजना कब आरंभ की गई? बाघ परियोजना आरंभ की गई थी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। देखिए इसके बाद आगे क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के अनुसार विश्व में भारत का स्थान कौन सा है? कमेंट करना आप सभी को। जो भारत का स्थान है ये है सातवां। अगर आप जनसंख्या में पूछे तो दूसरा है, पहला किसका है? चीन का है। अब देखिए यहाँ पे क्षेत्रफल में पूछ ले जाएगा आपसे, लिख लेना आप इसको, रूकची अमे बरा लिया भा, इस तरीके से देखिए सबसे पहला जो स्थान आता है रूस का, इसके बाद कनाडा, तीसरे नंबर पर चीन, इसके बाद चौथे पे अमेरिका है, पांचवें पे ब्राज़ील है, ये पूछा गया था पिछली बार पीसीएस में भी। इसके बाद छठे पे कौन सा आता है? ये ऑस्ट्रेलिया का, और सातवें नंबर पर आता है भारत का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, कोडाईकनाल पर्वतीय स्थान कहाँ पे है? ये है देखिए आपका पालनी पहाड़ियों में। बी ऑप्शन इसका सही होगा। देखिए पहाड़ियों से रिलेटेड क्वेश्चन देखिए सभी कर लेना। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि प्राचीन पर्वत कौन सा है, अरावली पर्वत है राजस्थान का। अगर आपसे पूछ ले जाए कि ब्लू माउंटेन या नीलगिरी पर्वत कहाँ पे है, तो ये तमिलनाडु में है, है ना। इसी के साथ साथ देखिए कच्छ की पहाड़ी कहाँ पे है, गुजरात में है। गारो, खासी, जयंती की पहाड़ियाँ कहाँ पे है, मेघालय में है। तो सभी आप याद कर लेना उसको, याद देख लेना आप टॉपिक अपना। इसके बाद कौन से ग्रह का उपग्रह नहीं है, तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन इसका सही होगा। ये जो शुक्र ग्रह है इसका कोई भी उपग्रह नहीं है। दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं है, एक है शुक्र, एक है बुध। यानी कि जो सूर्य के पास में ये ग्रह है दोनों, इनके कोई भी उपग्रह नहीं है। देखिए इसी के साथ साथ मंगल के है दो, फेबोस और डिबोस है। पृथ्वी का एक है, कौन सा है? चंद्रमा है, और बृहस्पति के बहुत सारे हैं इसमें देखें। इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? बिहार का शोक कहा जाता है कोसी नदी को। आप सभी कमेंट करना बहुत तेजी से और बताते रहना कि क्वेश्चन किस तरीके के है और आपकी जो तैयारी है कैसी चल रही है। इसके अलावा भी आपसे पूछ ले जाएगा कि और राज्यों का शोक देखिए। उड़ीसा की अगर बात करें तो उड़ीसा का हो जाएगा, उड़ीसा का हो जाएगा महानदी, महानदी। इसके बाद आपका बंगाल का हो जाएगा दामोदर, असम का हो जाएगा ब्रह्मपुत्र। इसी के साथ साथ अगर बात करें देखिए नदियों की, तो कुछ नदियां ऐसी जिनका उद्गम स्थल भारत में नहीं है, तो आप याद रख लेना। देखिए देखिए ब्रह्मपुत्र है, सिंधु है, घाघरा है और आपका सतलज है। देखिए ये जो ऐसी नदियाँ कुछ इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछ ली गई है आपसे कि किन नदियों का उद्गम स्थल भारत में नहीं है, तो कुछ नदियाँ ऐसी है। देखिए ब्रह्मपुत्र, सिंधु, घाघरा और सतलज, इनका उद्गम स्थल भारत में नहीं है, भारत से बाहर है। इसी के साथ साथ देखिए आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौदह, पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है। देखिए ये भी पूछ लिया गया क्वेश्चन, वैसे इसकी जो दूरी है देखिए चौदह पॉइंट नाइन एट करोड़ किलोमीटर है इसका, यानी कि बी ऑप्शन होगा इसका सही। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे आगे बब्बर शेरों का अभ्यारण्य है। देखिए बब्बर शेर ये कहाँ पे है, तो ये देखिए गिर, यानी कि गिर कहाँ पे, ये है गुजरात में। अगर आपसे बात करें तो देखिए काजीरंगा कहाँ पे है, ये काजीरंगा है असम का, और केवला देवी है राजस्थान का। केवला देवी जो है विदेशी जो पक्षी है यहाँ पे आते हैं वास के लिए। इसी के साथ साथ देखिए भारत में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा स्थान कौन सा है, यानी कि सबसे ज़्यादा तेल कहाँ से निकाला जाता है, ये निकाला जाता है मुंबई हाई से, मुंबई तट या मुंबई हाई से निकाला जाता है। इसका डी ऑप्शन होगा सही, लगभग यहाँ से साठ परसेंट निकाला जाता है। इसी के साथ साथ देखिए अगर आपसे पेट्रोल की बात करें देखिए तो ओएनजीसी का मुख्यालय देख लेना कहाँ पे है, देहरादून में है ओएनजीसी का। इसी के साथ साथ देखिए भारत में पहला तेल का कुआँ कहाँ खो, खोदा गया था, ये खोदा गया था माकू या बाकुम असम में। इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है। देखिए कौन सी ठंडी जलधारा है, देखिए देखिए आप सभी को इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो सकता है। देखिए इसका जो आंसर होगा ये होगा इसमें बी ऑप्शन, कनारी की धारा कैसी है, ठंडी जलधारा है। अब ये क्वेश्चन कभी आपका गलत नहीं होगा। देखिए मैं एक ट्रिक आपको बता रहा हूँ, सभी ठंडी जलधारा लिख लेना आप, देखिए ये लिख लेना, सभी ठंडी जलधारा है, ये नोट कर लेना, कभी भी आपका किसी भी एग्जाम में गलत नहीं होगा ठंडी। ये है देखिए आपका ट्रिक है, ओ पे हम क्यों कैली बगुला फांक ले किनारा, कभी भी आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा। ये सभी ठंडी जलधारा, इसके अलावा जो भी जलधारा होगी वो सभी गर्म होगी। देखिए ये होगी ओखोटस की धारा, पेरू की धारा, या इसको कहते हैं दूसरा हम्बोल्ट की धारा, ये क्यूरायल क्यूरायल की धारा होगी ये। इसके बाद केली, इसके बाद बेगुला है ना, इसके बाद है फोकलैंड की धारा, ये है लेब्राडोर की धारा और ये है कनारी की धारा। देखो इसमें ऑप्शन में से कौन सी मिल रही है आपको, केवल केवल ये कनारी की धारा मिल रही है। आपसे ठंडी तो पूछा था ये देखो, इसके अलावा गल्फ स्ट्रीम है, आपका मोजाम्बिक है, गुलास, इसमें से इस ट्रिक में आपको नहीं मिलेगी देखने को, क्योंकि ये सभी जो जलधारा है ये ठंडी जलधारा है। इस ट्रिक को आप याद कर लेना। ओपे हम क्यू कैली बगुला फांकले किनारा, सभी ठंडी जलधारा है, बाकी सभी गर्म जलधारा है। कभी भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। इसी के साथ साथ देखिए आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, भारत का सबसे बड़ा साक्षर प्रदेश। देखिए 2013 में भी पूछा गया था और अभी भी देखिए कौन सा है, तो अभी भी केरल है। अगर आपसे पूछ ले जाए कि अभी जो इंडेक्स आया था साक्षरता का, उसमें उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है, तो भाई सबसे नंबर वन पे तो है देखो ये, और सबसे नीचे है ये उत्तर प्रदेश, सबसे नीचे आया था अभी स्थान इसका। इसके बाद सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर है। कौन सा ऑप्शन होगा इसका? सी ऑप्शन सही होगा इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे जावा मानव संबंधित है, जावा मानव संबंधित है, ये किससे है? तो ये जो है ये है मंगोलायड प्रजाति से। बी ऑप्शन इसका सही होगा इसमें। और देखिए जावा, जावा सुमात्रा ये जो द्वीप मिलते कहाँ पे मिलते हैं? ये मिलेंगे आपको इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा ये सभी द्वीप। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 21, देखिए समुद्र समीर बनती है, ये बनती है देखिए दिन के समय, ये ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद यहाँ पे आगे जो क्वेश्चन है बंदरगाह से है, निम्न में से कौन सा भारत के पूर्वी तट का एक मुख्य बंदरगाह या पत्तन है? तो ये है विशाखापट्टनम, बी ऑप्शन इसका सही होगा देखिए। और ये जो है देखिए ये कांडला बंदरगाह है, ये कहाँ पे है? ये है आपका गुजरात में। ये सभी जो है ये आपके पश्चिमी तट के है एक तरीके से, इस प्रकार से देखो ये हो गया आपका पूर्वी तट, तो यहाँ पे विशाखापट्टनम होगा। इसके बाद ये यहाँ पे होगा पश्चिमी तट, पश्चिमी है ना। अगर आपसे पूछ ले कि पूर्वी घाट कहाँ पे, तो पूर्वी घाट ये है और पश्चिमी घाट ये है, है ना, इसको देख लेना आप इसको। इसके बाद वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? सबसे निचली परत कमेंट करना आप सभी। तो सबसे जो निचली परत है देखिए ये है क्षोभ मंडल। कौन सी है? क्षोभ मंडल, जिसमें मौसम संबंधी घटनाएं होती है। इसी के साथ साथ इसके और भी फैक्ट देख लेना आप इसमें। देखो आप इसको ऐसे समझना, देखिए सबसे नीचे कौन सी परत है या मंडल है, ये है क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल है, इसको कहते हैं ट्रोपोस्फियर। क्या कहते हैं इसको? ट्रोपोस्फियर। इससे ऊपर कौन सी परत मिलेगी या मंडल मिलेगा? ये मिलेगा समताप मंडल, है ना, समताप। इससे ऊपर इसी पे कौन सी अवस्थित है, कौन सी? तो यहाँ पे है ओजोन परत। कौन सी मिलेगी? ओजोन परत। इससे ऊपर जाओगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको मध्य मंडल, है ना, मध्य मंडल। इससे ऊपर जाओगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको आयन मंडल, और इससे ऊपर जाओगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको बाह्य मंडल।
बाह्य मंडल मिलेगा। देखो अब इसको क्या कहते हैं, देखिए इंग्लिश में इसको कहते हैं एक्सोस्फीयर, लिख लेना आप इसको एक्सोस्फीयर, एक्सोस्फीयर। इसके बाद आयन मंडल को कहते हैं आइनोस्फीयर, आइनोस्फीयर। मध्य मंडल को कहते हैं मेसोस्फीयर। इसके बाद यहाँ पे जो है आपका समताप मंडल को कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, और इसको कहते हैं ट्रोपोस्फीयर, है ना। जो मौसम संबंधी घटनाएं होती है वो इसमें होती है। इसके बाद जो विमान उड़ते हैं यहाँ पे उड़ते हैं समताप मंडल में, और जो इसके बाद आपका मध्य मंडल में है इसमें उल्कापिंड संबंधी घटनाएं होती है, उल्कापिंड संबंधी घटनाएं। और इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे जो सैटेलाइट वगैरह छोड़े जाते हैं वो यहाँ पे बाह्य मंडल में ही जो है छोड़े जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे ओजोन परत जो है यहाँ पे ये अल्ट्रावायलेट किरणों से रक्षा करता है, पृथ्वी पे नहीं पहुँचने देता। इसी के साथ साथ ओजोन परत की जो मोटाई नापी जाती है वो नापी जाती है डॉबसन से, और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, वो मनाया जाता है 16 सितंबर को, देख लेना इसमें, ठीक है ना इसमें। इसके बाद यहाँ पे डिगबोई असम किस उद्योग के लिए जाना जाता है, तो ये जाना जाता है कच्चे तेल के लिए, बी ऑप्शन इसमें सही होगा। इसके बाद यहाँ पे आगे सूर्य के सबसे समीप ग्रह कौन सा है, तो सूर्य के सबसे समीप है बुध ग्रह, ए ऑप्शन इसका सही होगा। देखो एक लाइन में ही आप पूरा चैप्टर फिनिश कर लोगे इसमें, देखो कैसे करना आपको, ये हो गया आपका सूर्य हो गया, ठीक है। इसके बाद सबसे पास में ग्रह कौन सा है, बुध है, उससे कुछ दूरी पे जाओगे उसके बाद मिलेगा आपको शुक्र, इसके बाद आपको कुछ दूरी पे जाओगे पृथ्वी, फिर आपका मंगल, फिर आपका मिलेगा बृहस्पति, फिर आपका शनि, फिर आपका अरुण और फिर आपका वरुण, और इससे आगे था आपका प्लूटो जो अब ग्रह की श्रेणी में नहीं है। तो कुल कितने ग्रह, आठ ग्रह। देखो ये जो पास के चार ग्रह इनको कहते हैं आंतरिक ग्रह, जो बाहर के चार ग्रह इनको कहते हैं बाह्य ग्रह, ठीक है। आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, आपसे पूछ लिया जाएगा कि आंतरिक ग्रह कौन से, बाह्य ग्रह कौन से, ठीक है। अब ये जो दो ग्रह देखिए इनका कोई भी उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एक है चंद्रमा, मंगल के दो है, और देखिए बृहस्पति और शनि के बहुत ज़्यादा है। आप मुझे कमेंट करके बताना किसके सबसे ज़्यादा है इन दोनों में से, ठीक है इसमें, ठीक। अब यहाँ पे ये जो है यहाँ पे शुक्र है, इसको कहते हैं चमकीला ग्रह या भोर का तारा या शाम का तारा। ये पृथ्वी की बहन कहते हैं इसको, क्योंकि इनकी जो आ, एक तरीके से कहिए तो आकार में ये बराबर है।
मंगल ग्रह, इस पे जीवन की संभावना है, ऐसा आपने सुना होगा, देखिए आपने पढ़ा भी होगा। और ये जो है कौन सा ग्रह है? मंगल लाल ग्रह है। बृहस्पति पीला ग्रह है, शनि काला ग्रह है और पृथ्वी नीला ग्रह है। ठीक है, तो आपके लगभग क्वेश्चन आपके सभी सोल्व हो गए होंगे। सबसे पहले ग्रह का जो सूर्य का चक्कर लगाता है तो ये लगाता है आपका भाई बुध, ठीक है, पास में है। अब यहाँ पे अब आपसे पूछ लिया जाएगा कि इनकी जो घूमने की प्रकृति है कैसे घूमता है, तो पृथ्वी पे कौन रहते हैं? हम रहते हैं पृथ्वी पे। हम माने क्या होता है? वी माने हम, है ना, इसको ऐसे कर लेना आप। तो इसकी जो दिशा होगी घूमने की पृथ्वी की, ये होगी वेस्ट टू ईस्ट, यानी कि पश्चिम से पूरब होगी। इसी के साथ साथ शुक्र और आपका अरुण, ठीक है, ये तीनों एक तरीके से घूमते हैं, पृथ्वी, शुक्र और अरुण, यानी कि पश्चिम से पूरब। बाकी जितने भी ग्रह हैं ये सभी जो है आपका इसके विपरीत घूमते हैं, है ना, पूरब से पश्चिम बाकी सभी। इसके बाद आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो ये है देखिए चीन, डी ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद भाखड़ा नांगल बांध किस परियोजना किस नदी पर है? भांगड़ा है सतलज नदी पर। आप सभी कमेंट कर देना। इसके बाद यहाँ पे सर्वाधिक गेहूं की पैदावार भारत के किस राज्य में होती है? देखिए सबसे ज़्यादा होती है उत्तर प्रदेश में, गेहूं की भी होती है, गन्ने की भी यहीं होती है। इसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित में से दो ग्रह पृथ्वी की तुलना में सूर्य के निकट है। सूर्य के निकट कौन से थे? तो बुध और शुक्र थे। ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही होगा। बहुत अच्छा, आप सभी कमेंट कर रहे हैं, जल्दी से करना आप। इसके बाद आगे क्वेश्चन है, पृथ्वी अपनी धुरी एक चक्कर पूरा करती है कितने समय में? यानी कि अपनी धुरी अपने अक्ष पर घूमती है। देखिए दो प्रकार की गति होती है पृथ्वी में भी, यानी कि एक तो घूमती है अपने अक्ष पर, एक घूमती है सूर्य के चारों ओर। ठीक है, जो अपने अक्ष पर घूमती है उसको कहते हैं परिभ्रमण, और जो सूर्य के चारों ओर घूमती है उसको कहते हैं परिक्रमण गति। ठीक है, ये घूमती है आपका बी ऑप्शन तेईस घंटे छप्पन मिनट चार पॉइंट जीरो नौ सेकंड में। इसके बाद यहाँ पे आगे निम्नलिखित में से किसकी आयु निर्धारण हेतु कार्बन डेटिंग विधि का प्रयोग किया जाता है? ये किया जाता है जीवाश्मों के लिए। ये ऑप्शन होगा, इसमें ये वाला नहीं होगा, ठीक है, इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे निम्नलिखित में से भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? जो समुद्री सीमा नहीं है ये देखिए राजस्थान की नहीं है, यानी कि इसमें सी ऑप्शन होगा, इसकी समुद्री सीमा नहीं है। आप इसको कैसे समझ सकते हैं? आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं।
देखो यहाँ पे, यहाँ पे राजस्थान है, तो राजस्थान यहाँ पे रेतीला है एक तरीके से। इसके बाद गुजरात यहाँ पे कौन सा है? गुजरात है। कितने राज्य मिले समुद्र तट से? नौ मिले हुए हैं, देखो आप कैसे। इसके बाद गुजरात है, यहाँ पे महाराष्ट्र हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे गोवा, कर्नाटक, केरल, इसके बाद यहाँ पे तमिलनाडु, यहाँ पे आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश, यहाँ पे हो जाएगा उड़ीसा, यहाँ पे हो जाएगा बंगाल। ठीक है, तो कितने राज्य हो गए? ये हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ राज्य हो गए। इनमें से राजस्थान नहीं मिला हुआ, ये यहाँ पे स्थलीय सीमा है। इसके बाद आगे क्वेश्चन है, बगलिहार परियोजना संबंधित है, ये किस राज्य से है? तैंतीस का आप मुझे सभी कमेंट करना। तो जो बगलिहार है ये है जम्मू कश्मीर से, बी ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद घाना पक्षी विहार स्थित है, कहाँ पे है घाना पक्षी विहार? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो घाना पक्षी विहार है राजस्थान में, सरिस्का, केवला देवी है ना, ये सभी कहाँ पे है? ये राजस्थान के हैं। इसके बाद आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस फसल के लिए प्रति हेक्टेयर पानी की सर्वाधिक आवश्यकता होती है? जो सबसे ज़्यादा जो पानी की आवश्यकता होती है ये होती है भाई गन्ने के लिए। सी ऑप्शन इसमें सही होगा। गन्ने की जो पैदावार करता है सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश करता है। चीनी मिल वाला क्वेश्चन और देख लेना, हर बार आता है, चीनी मिल सबसे ज़्यादा कहाँ पे है। इसके बाद छत्तीस क्वेश्चन, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं भाई ग्रह। ठीक है, इसमें इसके बाद ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? ये किया था केपलर ने, सी ऑप्शन होगा इसमें सही। इसके बाद सौर मंडल में कुल कितने ग्रह है? अभी हमने देखे थे, ये है आठ ग्रह है इसमें। इसके बाद सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का सही क्रम क्या है? यानी कि ये पूछ रहा है, एक क्रम आपसे लगवा सकता है, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया गया पहले भी, है ना। ये पूछ रहे हैं ऐसे, आप इसको ऐसे लगा सकते हैं, कौन सा है? भू, सु, पर, मम, बस और आओ। ठीक है, इसमें आपसे यानी कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल किसमें है? देखिए बुध, शुक्र, मंगल और पृथ्वी, ये तो गलत हो गया। इसके बाद भू, ये भी गलत हो गया। इसके बाद ये भी गलत हो गया आपका, यहाँ पे मिल रहा है देखो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, यानी कि इसमें होगा डी ऑप्शन सही होगा। देखिए अच्छे से कर लेना, मैं बता रहा हूँ ना आपको, ये जो लाइन है ना पूरी आपका पूरा टॉपिक कंप्लीट करा देगी यही एक लाइन आपकी। इसके बाद सबसे चमकीला ग्रह है, सबसे चमकीला ग्रह है ये है शुक्र, इसी को भोर का तारा, शाम का तारा कहते हैं। इसके बाद सूर्य से सबसे अधिक दूर स्थित ग्रह कौन सा है? यह है नेपच्यून, है ना। इसके बाद यहाँ पे सबसे गर्म ग्रह है, गर्म ग्रह कौन सा है? गर्म ग्रह है चलो ठीक है, आप इस क्वेश्चन के लिए आप कमेंट करना, ठीक है, आपके लिए है स्पेशल। इसके बाद सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना होता है? सूर्य के धरातल का तापमान लगभग होता है, ये होता है 6000 डिग्री सेंटीग्रेड। और जो सूर्य का अगर आपसे पूछ ले किन तत्वों से मिलके बना है, ये बना है आपका हीलियम और आपका हाइड्रोजन। तभी तो कहते हैं कि सूर्य की जो ऊर्जा आधारित होती है वो किस पे आधारित होती है? नाभ के संलयन पर। और नाभ के संलयन किस पे आधारित हो, जो प्रक्रिया होती है उसकी हाइड्रोजन बम किस पे आधारित होता है? नाभ के संलयन पर, ठीक है। इसमें ये क्वेश्चन है, देखो सूर्य के संगठन में सहायक गैस कौन कौन सी है? तो ये हो जाएगा इसमें हीलियम और आपका इसमें हाइड्रोजन, डी ऑप्शन इसमें सही होगा। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, बिना उपग्रह वाले ग्रह कौन से? जो पास में ग्रह कौन से थे भाई? ये थे बुध और शुक्र, डी ऑप्शन इसमें सही होगा, इनका कोई भी उपग्रह नहीं है। मंगल के दो है, इसके बाद आपका पृथ्वी का एक है। इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? जल्दी से कमेंट करना। इसमें जो समय लगता है ये लगता है लगभग सवा आठ मिनट का, यानी कि आठ मिनट। देखिए इसमें ऑप्शन है तो आप देख लेना उसको, सवा आठ मिनट इसका आंसर होगा, राइट। इसके बाद पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है? सभी जानते हैं, ये है चंद्रमा, बी ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहाँ पर है? तो ये है चंद्रमा पर, डी ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सबसे बड़ा ग्रह अगर आप देखो सबसे जो बड़ा ग्रह है ये है बृहस्पति। अगर आप वैसे भी देखो ना, पढ़ने में किसमें टाइम ज़्यादा लगा है, किसमें ज़्यादा है? देखो शुक्र, इसमें भी दो है, इसमें भी दो, इसमें तीन है, और इसमें कितने है? एक दो तीन चार पाँच। तो ये सबसे बड़ा कौन सा हुआ? ये है। सबसे छोटा कौन सा है? बुध है सबसे छोटा, याद रखना आप इसको, बुध है, और ठंडा भी बुध ही है इसमें। इसके बाद पृथ्वी के अतिरिक्त किस ग्रह पर वायुमंडल जो है पाया जाता है? पचास का आंसर क्या होगा इसमें? तो पचास का आंसर होगा ये होगा बी ऑप्शन, मंगल ग्रह इसमें। इसके बाद किस ग्रह को भोर का तारा कहा जाता है? भोर का तारा कहा जाता है पृथ्वी की जिसको बहन कहा जाता है, ये है शुक्र, है ना। पृथ्वी और शुक्र का जो आकार है लगभग बराबर है इसमें। इसके बाद सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? आप इसके लिए कमेंट करना है मुझे। देखिए अभी हाल ही में इस पे जो करंट में भी ये क्वेश्चन अभी चर्चा में आया था, किसके ज़्यादा उपग्रह हो गए अभी, कमेंट करना इसको आप सभी। इसके बाद सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो ये सिंपल क्वेश्चन है बहुत, बुध हो जाएगा इसमें। इसके बाद रात में लाल दिखाई देने वाला ग्रह, लाल कौन सा है? ये मंगल हो जाएगा, ये ऑप्शन होगा इसका, मंगल लाल हो जाएगा। पृथ्वी कैसा है? नीला है। शनि देवता कैसे? काले हैं, है ना। और बृहस्पति पैसे पति पैसे पीला हो जाएगा, सभी देख लेना आप उसको। इसके बाद कौन सा ग्रह हरे रंग का प्रतीत होता है? ये होता है हरे रंग का वरुण, सी ऑप्शन इसमें सही होगा इसमें।
ठीक है इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है, नीला ग्रह, नीला ग्रह, जल्दी कमेंट करना आप नीले ग्रह के लिए। छप्पन का आंसर होगा इसमें बी, है ना, ये कौन सा होगा, बी ऑप्शन होगा इसमें। इसके बाद यहाँ पे सत्तावन का आप सभी कमेंट करना है सत्तावन के लिए कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है, तो ये है एक सौ उनचास मिलियन किलोमीटर। वैसे ये क्वेश्चन कठिन है, आते नहीं ज़्यादातर, लेकिन आप इसको देख लेना, ये जो डाटा आते हैं इसमें, ठीक है। इसके बाद पृथ्वी पर दिन रात की अवधि कहाँ पे समान होती है, जो समान होती है ये होती है भूमध्य रेखा पर। और देखिए आपको एक कमेंट और करना है कि ध्रुवों पर जो दिन होता है कितने समय का होता है, कितने घंटे का होता है, ठीक है इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे पृथ्वी पर दिन व रात होने का कारण क्या है, जो पृथ्वी पर दिन रात हो रहे ये है पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। इसका आंसर क्या होगा, पृथ्वी पर अक्ष पे अक्ष पर घूमना, या पृथ्वी का सापेक्ष सूर्य की गति, या पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, या सूर्य पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण। जो भाई दिन रात होता है ना वो इस वजह से होता है क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है या घूर्णन। ये ऑप्शन इसका राइट होगा। आप इसको ऐसे समझना, देखो सन है ये, ठीक है इसमें। और जो सभी ग्रह उनमें दो प्रकार की गति होती है, एक तो अपने अक्ष पर घूमते, एक सूर्य के चारों ओर घूमते हैं सभी, ठीक है। इसमें आप पृथ्वी इसको मानना है, यहाँ पे भी पृथ्वी हो जाएगा इसमें। इसके बाद ये भी पृथ्वी यहाँ पे घूमती हुई चल रही है, कितने अक्ष पर झुकी हुई, ये झुकी हुई है आपका साढ़े तेईस डिग्री पे, ठीक है। देखो अपने अक्ष पर घूमती हुई साढ़े तेईस डिग्री पे चलती है पर डे, है ना। देखो ये तीन महीना हो चुका है, इसके बाद घूमती हुई चलती है। ये जो पर डे ये घूमती है ना, इस कारण तो होता है दिन रात, पर डे घूम रही है, दिन रात होता है, इसको कहते हैं परिभ्रमण गति, ठीक है, परिभ्रमण गति। और ये जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है, इस वजह से क्या मिलते हैं, चार क्या मिलते हैं, चार जो ऋतुएं मिलती है या चार प्रकार के मौसम मिलते हैं। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं परिक्रमण गति। परिक्रमा कर रही है सूर्य की, है ना। इस कारण से क्या होता है, इस कारण से होता है आपका एक तरीके से कहे तो आपका ये हो जाएगा ऋतु परिवर्तन, ऋतु परिवर्तन। इसके बाद आगे क्वेश्चन है, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति कैसी है। देखो सिंपल है, पृथ्वी कौन रहते हैं, हम रहते हैं, यानी कि वी माने हम हो जाएगा इसमें, यानी कि पश्चिम से पूर्व। कहाँ पे है इसका आंसर, देखो पश्चिम से पूर्व, ये हो गया इसमें ए ऑप्शन इसका। इसके बाद शुक्र और अरुण भी ऐसे ही घूमते हैं, बाकी सभी ग्रह इसके विपरीत घूमते हैं। इसके बाद सूर्य और पृथ्वी के बीच की अधिकतम दूरी या अपसौर होती है, कब होती है? देखो अगर आप इसका देखो, वैसे जो इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा आपका इसमें चार जुलाई होगा, इसका होगा आपका ये आंसर। अगर आप इसकी फिगर देखें तो ये है आपका सन, देखो अधिकतम दूरी कह रहा है इसमें, यहाँ पे आप ले लीजिए इसको, पृथ्वी हो जाएगा आपका, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा आपका, यहाँ पे भी आपकी पृथ्वी हो जाएगी, ठीक है। जब इनके बीच की दूरी कम होती है तो उसको कहते हैं उपसौर। क्या कहते हैं उसको? उसको कहते हैं उपसौर। और जब ये दूरी बढ़ जाती है सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी, तो उसको कहते हैं अपसौर। क्या कहते हैं उसको? अपसौर। ये जो घटना होती है ये होती है तीन जनवरी को, है ना, और ये जो घटना होती है अपसौर की, ये होती है चार जुलाई को, जो कि अभी ऑप्शन में था। देखो ये ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद यहाँ पे आगे सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की न्यूनतम दूरी या उपसौर इसको कहते हैं, ये होता है तीन जनवरी को। सी ऑप्शन इसमें सही होगा। इसके बाद निम्नलिखित में से किस तिथि को दिन रात बराबर होते हैं? तो ये दिन रात बराबर होते हैं मासी, इसमें डी ऑप्शन सही होगा, यानी कि आपका याद रखना हमेशा क्वेश्चन आता है ये आपका इक्कीस और ये आपका बाईस, ठीक है। इसमें ये दोनों ऑप्शन सही होगा, इसमें इक्कीस मार्च और बाईस सितंबर को, ठीक है। इसमें इसके बाद चंद्र ग्रहण का कारण क्या है, सूर्य ग्रहण का कारण क्या है, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाएगा। देखिए इसका जो आंसर होगा चौंसठ का जो आंसर होगा, देखो ये होगा आपका सी ऑप्शन, यानी कि जब सूर्य एवं चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तब चंद्र ग्रहण होता है। और सूर्य ग्रहण कब होता है? सूर्य ग्रहण होता है आपका ये पृथ्वी एवं सूर्य के बीच की दूरी जो है, पृथ्वी एवं सूर्य के बीच चंद्रमा आ जाता है, यानी कि इसमें होगा आपका ए ऑप्शन। अब देखो चंद्र ग्रहण पढ़ रहे हैं हम सबसे पहले, तो इसकी जो कंडीशन होगी ना, इसकी कंडीशन कैसे होगी, ये होगी आपकी एस ई एम, याद रखना इसको। देखो ये क्या हो गया आपका, यानी कि जब सूर्य और चंद्रमा के बीच क्या आ जाएगी, पृथ्वी आ जाएगी, तब क्या होगा, चंद्र ग्रहण होगा। देखो अगर सूर्य ग्रहण होता है तो इसमें क्या होगा, इस एस को आगे बढ़ा दो, ये क्या हो जाएगा आपका ई एम एस, यानी कि जब पृथ्वी और सन के बीच मून यानी कि चंद्रमा आ जाएगा तब होगा आपका चंद्र ग्रहण। ये याद रखना हमेशा, एस ई एम और ये ई एम एस। ये पूर्णमासी को होता है पी और ये अमावस्या को होता है, ठीक है। इसमें इसके बाद यहाँ पे आगे मध्य रात्रि का सूर्य कहाँ दिखाई देता है, ये दिखाई देता है नॉर्वे में, सी ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद सड़सठ का आंसर मुझे कमेंट करके बताओ जल्दी से, भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास लगभग कितना होता है? तो ये जो व्यास होता है ये लगभग होता है बारह हजार आठ सौ किलोमीटर। इसके बाद यहाँ पे आगे प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है, ये गुजरती है ग्रीनविच से, डी ऑप्शन इसमें सही होगा। और फ्रेंड्स जल्दी से आप कमेंट किया करो जल्दी से, और बाद में बताना कमेंट करके आपका कितना क्वेश्चन राइट हुआ और आपको ये जो टेस्ट है वो कैसा लगा, ठीक है।
अगर आप सभी का सपोर्ट रहता है तो रेगुलर देखिए यहाँ पे जो है आपके लिए लाइव क्लास, जो लाइव टेस्ट है वो आता रहेगा और अपनी जो तैयारी है उसको बढ़ाते रहिए जल्दी से। एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समयांतरल होता है? ये होता है भाई आपका चार मिनट, डी ऑप्शन इसमें सही होगा। इसके बाद ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? ध्रुवों की तरफ जा रहे तो ये जो प्रकृति है भाई ये आपकी घट जाती है। अक्षांश रेखाओं की जो दूरी है एक तरीके से या व्यास है वो घट जाता है। देखो ये क्या रहा है इस तरीके से आपका, यहाँ पे आप मान लीजिए ये क्या है, भूमध्य रेखा या इसको कहते हैं विषुवत रेखा, ठीक है, पृथ्वी के बीचों बीच से भूमध्य रेखा, ठीक है, ये कितना होता है, जीरो डिग्री होता है। इसके ऊपर आपका ये कर्क रेखा होगा आपका, कर्क, ये कितना डिग्री होगा, ये साढ़े तेईस डिग्री होगा। इसी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में आएंगे तो साढ़े तेईस डिग्री पे ये कौन सी होगी, ये होगी आपकी मकर रेखा होगी, ठीक है। और ये इस तरीके की जो आपकी देखिए ये जो रेखाएं होती है ना लेटी हुई, इन्हीं को कहते हैं अक्षांश रेखा। क्या कहते हैं इनको, अक्षांश रेखा, या लेटी हुई है तो इनको कहते हैं इंग्लिश में लैटिट्यूड, लैटिट्यूड, ठीक है। अब देखो इसने क्या पूछा, ध्रुवों की तरफ, देखो यहाँ पे ध्रुव है, ये उत्तरी ध्रुव हो गया, ये दक्षिणी ध्रुव हो गया। इसने कहा कि ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी हो जाती है। देखो भाई किधर भी चले जाओ आप ध्रुवों की तरफ ऊपर बढ़ोगे तो इनकी जो लंबाई है ना देखो ये, ये घट जाती है, या एक तरीके से व्यास इनका घट जाता है, ठीक है, ये याद रखना आपको इसमें। इसके बाद किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है, किसको कहा जाता है, ये कहा जाता है शुक्र को, इसमें डी ऑप्शन होगा। इसके बाद पृथ्वी से निकट दूरी पर ग्रह कौन सा है, तो ये क्रम क्या था देखो, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, तो पास में ग्रह कौन सा है इसके, तो ये आपका कौन सा है, पृथ्वी के पास में शुक्र है, डी ऑप्शन इसमें, सॉरी बी ऑप्शन इसमें होगा सही। इसके बाद पृथ्वी की अनुमानित आयु कितने वर्ष है इसमें, तिहत्तर का जो है इसमें आंसर होगा चार पॉइंट छः अरब वर्ष। इसके बाद यहाँ पे आगे पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ कौन सा है, तो ये हो जाएगा निकिल, सी ऑप्शन इसमें सही होगा। इसमें देखिए पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं भूपर्पटी या क्रस्ट इसको कहते हैं। और देखिए ऊपरी परत में यह इसको एक तरीके से नाम, नाम दिया गया है इसको, इसको कहते हैं सियाल, ठीक है, यानी कि किस किस का ये मिलन है, तो ये S I plus A L यानी कि सिलिकॉन और एल्युमिनियम की जो अधिकता इसमें मिलती है। इसके बाद पृथ्वी में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तत्व आपसे पूछा है तो ये हो जाएगा डी ऑप्शन ऑक्सीजन, है ना। इसके बाद पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर स्थल है? देखो जल कितने परसेंट है? जल है आपका इकहत्तर प्रतिशत जल है। जब जल ये हो गया तो थल कितना होगा, स्थल कितना होगा, बाकी कितना बचा आपका उनतीस बचता है। तो ये इसका ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन इसमें। इसके बाद निम्नलिखित में से कायांतरित चट्टान है, अठहत्तर का जो आंसर होगा ये होगा भाई आपका संगमरमर। देखो तीन प्रकार की चट्टानें होती है, अग्नेय शैल या आपका बोले तो अवसादी शैल, या तीसरी बोले तो तीसरे नंबर की कायांतरित शैल या आपका रूपांतरित शैल। ठीक है, देखो अब इसमें कुछ उदाहरण आपको याद रखना, कभी आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा। इस पे वीडियो है, प्लेलिस्ट में जाके देख लेना। देखो बेबीसा नाइट, ठीक है, बेबीसा नाइट, ये सभी उदाहरण है अग्नेय शैल के, यानी कि बेसाल्ट होगा, बिटुमिनस होगा, साइनाइट होगा, नाइट से ग्रेनाइट हो जाएगा। ये सभी किसके उदाहरण है? अग्नेय शैल के, बेबीसानाइट। इसके बाद यहाँ पे अवसादी के, ये हो जाएगा आपका सबसे चूनाली, है ना, सबसे चूना ली। ठीक है, इसमें यहाँ पे हो जाएगा सर्पेटाइन हो जाएगा, बलुआ पत्थर हो जाएगा, से से सेल हो जाएगा, सेल आपको देखने को मिलेगा, ये देखो यहाँ पे है सेल। इसके बाद चूना पत्थर किसका उदाहरण है? अवसादी सेल का। लिग्नाइट किसका है? ये भी अवसादी सेल का है। आपसे कोयला पूछे, आप कोयला पूछे तो भी इसी में आएगा सिंपल। अगर आपसे तेल पूछे या पेट्रोल पूछे ये भी इसी में आ जाएगा। इसके बाद कायांतरित का आप लिख लेना, इसमें यहाँ पे लिखो आप कायांतरित का, इसका हो जाएगा आपका ऐसी नीसा संसर फाइट स्लेट और आपका हीरा। ठीक है, इसमें यानी कि एंथ्रासाइट, ठीक है, नीस का पत्थर, इसके बाद आपका हीरा, संगमरमर, ठीक है, सर्पेटाइन, ग्रेफाइट, ठीक है, इसमें और आपका जो स्लेट है, ये सभी किसके उदाहरण है? कायांतरित या रूपांतरित सेल के। इसके बाद आगे क्वेश्चन है, धरातल के जिस स्थान पर सर्वप्रथम भूकंप का अनुभव किया जाता है वह कहलाता है, ये कहलाता है भाई आपका उनासी का जो आंसर होगा ये कहलाता है आपका भूकंप अधिकेंद्र, बी ऑप्शन इसका सही होगा इसमें। इसके बाद विश्व के सर्वाधिक भूकंप निम्न निम्न में से किस पेटी में पाए जाते हैं? ये मिलते हैं आपको मध्य, ये सॉरी देखो प्रशांत महासागरीय पेटी, यानी कि परि प्रशांत महासागरीय पेटी, सी ऑप्शन इसमें सही होगा आपका। रिएक्टर स्केल, रिएक्टर स्केल इससे क्या मापा जाता है? ये मापा जाता है भूकंप की तीव्रता आपका, ठीक है। इसमें आर्द्रता ये हाइग्रोमीटर से मापी जाती है, ठीक है। इसमें ताप का आप जानते ही है इसमें। इसके बाद भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र से मापा जाता है? ये मापा जाता है आपका सिस्मोग्राफ से, ठीक है। इसमें इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा महाद्वीप है जहां एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो ये है आपका ऑस्ट्रेलिया, यानी कि डी ऑप्शन इसमें होगा सही। देखो देखो आप ऐसे करना, महाद्वीप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते होंगे तो आपको गलत हो जाते होंगे, तो आप ऐसा ही रखना, ठीक है। इसमें कैसे करना है, आपको एक नोट्स बनाना है उस पर एक पेज का। यहाँ पे नदी लिख लो, कौन सी है नदी, यहाँ पे मरे डार्लिंग नदी है। यहाँ पे घास देखे कौन सा है घास, ठीक है। घास के मैदान क्या कहलाते हैं यहाँ पे, ये डाउन्स कहलाता है, डाउन्स हो गया घास का मैदान। इसके बाद मरुस्थल देखो कहाँ कौन सा है यहाँ पे मरुस्थल, ठीक है। यहाँ पे विक्टोरिया मरुस्थल है, विक्टोरिया मरुस्थल है, ये भी लिखने ला। सैंडी गैंडी ये सभी आपको मिलेंगे देखने को, ठीक है। इसी के साथ साथ आपका इस तरीके से आपको करना है, इसकी राजधानी, इसका पशु कौन सा है, कंगारू है। तो आपको ऐसे करना है एक नोट्स बना के पाँच सात आपका ये जो भी है आपका ये महाद्वीप से रिलेटेड क्वेश्चन कंप्लीट आपके हो जाएंगे। इसके बाद विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? चौरासी का जो आंसर होगा इसमें ये आपका होगा इक्वाडोर, बी ऑप्शन इसमें सही होगा। कमेंट करना आपको जल्दी से तेज़ी से कर देना आप सभी। इसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? ये कहा जाता है भाई आपका ज्वालामुखी को, ठीक है। ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वाल्व या पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व कहते हैं। देखो इस तरीके से समझना इसको, सुरक्षा हो रही है कैसे, ठीक है। जैसे आपने कमरे में फर्श किया है, मान लो आपके कमरे में फर्श जो किया, आप, आप क्या करते हो उसमें, फर्श में क्या करते हैं आप, कांच की फट्टे लगाते। क्यों लगाते? उसमें गैस अगर बनती है तो वो कांच की जो फट्टे होती है उसके बराबर में से गैस निकल जाए, जिससे आपका जो फर्श है वो ना टूटे या ना तिड़के, ठीक है। इस वजह से क्या है आपकी वो सुरक्षा हो रही है फर्श की, ठीक है। इसी तरीके से क्या काम करता है, देखो ज्वालामुखी फूटता है उसके अंदर से बहुत सारा मलबा निकलता है, अगर वो ना फूटे तो क्या होगा, तहस नहस हो जाएगा, वो दिक्कत हो जाएगी। तो इसी तरीके से कहते हैं इसको प्रकृति या पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व, ठीक है, वाल्व। इसके बाद यहाँ पे आगे छियासी का आप सभी कमेंट करना है आपको, देखिए कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। देखो एटना जो ज्वालामुखी है, ये एटना एट इटली का है, बिल्कुल है। फ्यूजियामा जैसे जापान, ये भी है आपका। पॉप ये हो जाएगा पोपा म्यांमार का है, लेकिन क्राटा क्राकाटोआ मलेशिया का ये नहीं है। तो इसमें जो है डी ऑप्शन इसमें होगा इसका आंसर। इसके बाद यहाँ पे आगे बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है ये।
Rockies, Andes, Atlas, Alps, Himalaya आदि किस प्रकार के ये पर्वत है? ये जो पर्वत है ये है वलित पर्वत के उदाहरण। देखो आप बहुत सारे पर्वत है, देखो आप भूल सकते हैं, लेकिन आप इसको ऐसे याद रखना, वलित पर्वत के उदाहरण। यू आई हीरा हो जाएगा इससे। देखो यूराल पर्वत ये भी वलित पर्वत का उदाहरण है, आल्पस पर्वत ये भी वलित पर्वत का उदाहरण है, एंडीज है, एटलस है, हिमालय है, आपका रॉकी पर्वत है, ये सभी कैसे पर्वत है? वलित पर्वत के उदाहरण है ये, ठीक है इसमें। और देखो यहाँ पे आपका जो एंडीज पर्वत है ना, ये कहाँ पे है? देखो इसको ऐसे समझना है आपको, ये हो गया आपका उत्तरी अमेरिका, ठीक है, ये नीचे कौन सा हो गया? ये होगा आपका दक्षिण अमेरिका, ठीक है। यहाँ पे हो गया आपका यूरोप हो गया, ये आपका हो गया एशिया हो गया, ये आपका अफ्रीका हो गया, ये आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो देखो जो एंडीज पर्वत है ये देखो ये मिलता है दक्षिण अफ्रीका में, सात देशों को क्रॉस करता है ये जो एंडीज पर्वत है। रॉकी पर्वत है आपका उत्तरी अमेरिका में, पूछ लिया जाएगा रॉकी पर्वत उत्तरी अमेरिका में, एंडीज पर्वत दक्षिण अमेरिका में। इसके बाद यहाँ पे आगे विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट कहाँ पे है? सभी को इसका आंसर मालूम है, कमेंट करना है। देखो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, नेपाल होगा इसका आंसर, है ना इसमें। इसके बाद अगर भारत में पूछा जाए कि भारत में सबसे ऊंची चोटी तो कौन सी होगी, वो होगी के टू, है ना। इसको कहते हैं गॉडविन ऑस्टिन, गॉडविन ऑस्टिन। इसकी जो ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। ये देखिए कितनी है, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह, और इसकी माउंट एवरेस्ट की आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर, ठीक है। और ये जो के टू है ये जम्मू कश्मीर में। इसके बाद आपका आगे क्वेश्चन है, लोएस का पठार है, लोएस का पठार या लोएस का मैदान, तो ये है देखो पवन के द्वारा, जो इसको रेत के डिब्बे या रेत के टीले भी इसको कहते हैं, ठीक है इसमें। इसके बाद आगे यहाँ पे विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार कौन सा है, तो सभी जानते हैं ये जो पठार है ये है आपका तिब्बत का पठार या पामीर का पठार, इसको संसार की छत भी कहते हैं। देखिए अभी क्वेश्चन पूछा था, अभी जो अभी अब की बार पीसीएस का एग्जाम हुआ था अपर पीसीएस का, उसमें पूछा था कि भारत का तिब्बत कौन सा है। अब देखो भारत का जो तिब्बत है, तिब्बत का मतलब एक तरीके से कहा गया है जो तिब्बत है वो बहुत ही ठंडा है, तो भारत में कौन सा है, तो भारत का जो तिब्बत कहलाता है वो कहलाता है लेह, याद रखना आपको। और सबसे ठंडा जो स्थान है भारत का वो लेह द्रास ही है। देखो इसके बाद आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? ये कहा जाता है फिनलैंड को। झील से रिलेटेड क्वेश्चन देखो, भारत की पूरी झील का मैंने वीडियो डाला है प्लेलिस्ट में, देख लेना। आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी अगर आप जो है रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे होगे। देखो इसके बाद विश्व की सबसे मीठे पानी की झील, मीठे पानी की झील कौन सी है, तो ये है आपका सुपीरियर, इसमें होगा ए ऑप्शन होगा। गहरी कौन सी है, ये बेकाल है, ठीक है।
विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात, तो ये हो जाएगा आपका एंजिल जलप्रपात, सी ऑप्शन इसमें होगा सही आपका। इसके बाद विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो ये है आपका प्रशांत महासागर। और देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अंटार्कटिका महाद्वीप, ठीक है, ये बर्फीला है, बर्फ ही बर्फ है यहाँ पे देखो, बर्फ, अंटार्कटिका महाद्वीप है, बर्फीला महाद्वीप है, या इसको सफ़ेद महाद्वीप भी कहते हैं। इसमें जो है रिसर्च केंद्र पूछे जाते हैं कि भारत के कौन कौन से हैं, तो आप याद रखना जी एफ आई, ठीक है, गर्लफ्रेंड, इस तरीके से आप याद रख लेना, ठीक है। ये आपका तीन है, ये अब नष्ट हो चुका है। ये है आपका गंगोत्री, ये नष्ट हो चुका है। एफ से हो जाएगा फ्रेंड, या इसको आप मैत्री भी कह सकते हैं, ठीक है। ए आई से हो जाएगा इंडिया, या आप इसको कहते हैं भारती। ये तीन याद रख लेना, तीन थे यहाँ पे जी एफ आई, ये गंगोत्री नष्ट हो चुका है, अब नहीं है। इसके बाद फ्रेंड यानी कि मैत्री है अभी, और इंडिया यानी कि भारती अभी भी है। तो ये तीन रिसर्च केंद्र कौन से है, कहाँ पे है? तो ये है आपका अंटार्कटिका महाद्वीप में रिसर्च केंद्र। देखो आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो यहाँ पे गंगोत्री है ये क्या है? गंगोत्री सुना होगा ना आपने, गोमुख गंगोत्री, वो वाला नहीं है ये, ये आपका रिसर्च केंद्र था अंटार्कटिका महाद्वीप में। इसके बाद यहाँ पे आगे विश्व का सबसे गहरा गर्त मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? ये है आपका प्रशांत महासागर में, ए ऑप्शन राइट होगा इसका, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पे आगे पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जल है? छियानवे का आंसर मुझे सभी कमेंट करके बताना आप जल्दी से। छियानवे का आंसर हो जाएगा इसमें आपका सी ऑप्शन इकहत्तर परसेंट। बाकी कितना बचा? बाकी बचा आपका उनतीस परसेंट। ये क्या है आपका? ये हो जाएगा आपका थल या आपका स्थल। इसके बाद यहाँ पे आगा आगे समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? तो ये पाया जाता है नमक। नमक कौन सा है? यानी कि आपका एन ए सी एल, इसको कहते हैं सोडियम, सोडियम, और ये हो जाएगा क्लोराइड। कौन सा ऑप्शन होगा इसका? बी ऑप्शन राइट होगा। दोस्तों एक सेकंड रुकना, देखो पानी भी है, काफ़ी समय हो चुका है देखो हमें। इसके बाद यहाँ पे सबसे लवणीय सागर कौन सा है? सबसे लवणीय जो सागर है ये है आपका डी ऑप्शन मृत सागर, डी ऑप्शन होगा इसमें। इसके बाद देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना इसको। देखो मैं एक घटना बताता हूँ, 2019 की ही है। ये क्वेश्चन मेरे फ्रेंड ने एग्ज़ाम से आकर मुझे मेरे साथ डिस्कस किया था।
देखो 2000 उसमें नहीं, 19 में नहीं, 18 की बात है। 18 में जब मैंने पढ़ाया था तो उन्होंने ये डिस्कस किया था कि ये एग्ज़ाम में आया, ये मैं राइट करके आऊँ। मैंने बोला था उनको क्या आप इसका आंसर करके आए इसमें, उन्होंने बोला कि पाक जल संधि पूछी थी, मैंने लगा दिया है भारत और पाकिस्तान, पैसे पाक हो जाएगा, इसी में से पूछा होगा। तो ये उन्होंने गलत कर दिया था और बहुत खुश होकर बता रहे थे। लेकिन इसका आंसर क्या है एग्जैक्ट, इसका जो आंसर है भारत एवं श्रीलंका। पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? ये करती है भारत और श्रीलंका के बीच, यानी कि आपका इनको दोनों को अलग करती है। अगर यहाँ पे लॉजिक इसका देखें तो यहाँ पे पूछिए पाक जल संधि पूछिए, जल संधि, जल तो यहाँ पे नहीं है, देखो पाकिस्तान, तो ये कहाँ पे है? तो पाक जो जल संधि है या पाक जल डमरू, देखो यहाँ पे आप इसमें ऐसे देखो इसको थोड़ा मैप ना, मैप अच्छे से कर लेना अपना, बस बहुत अच्छा हो जाएगा आपका इसमें। पाक जल संधि है, पाक जल डमरू, डमरू की स्थिति यहाँ पे बनी हुई है, देखो यहाँ पे अब इन दोनों के बीच, तो यहाँ पे श्रीलंका है, तो भारत और श्रीलंका को ये भी जो है अलग करती है पाक जल संधि या पाक जल डमरू। इसका आंसर राइट होगा आपका बी ऑप्शन होगा इसमें, ठीक है। इसके बाद भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? सौ का जो आंसर होगा ये होगा आपका जिब्राल्टर, है ना, जिब्राल्टर टे इसमें हो जाएगा। आप लिंक करके चलना उसको, किसी भी चीज़ को। इसके बाद यहाँ पे पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? पनामा, पैसे पनामा हो जाएगा आपका। तो ये जो आंसर होगा इसका ये होगा आपका प्रशांत एवं अटलांटिक महासागर। आप इसको ऐसे करना, पैसे पनामा, पैसे आपका हो जाएगा, इसको लिख लेना प्रशांत, है ना, यानी कि प्रशांत और आंट से हो जाएगा आपका अटलांटिक महासागर, प्रशांत, है ना, हर बार यही पूछा जाएगा इसमें से। इसके बाद आपका स्वेज नहर, ये भूमध्य सागर को लाल सागर से ये जोड़ती है, भूमध्य सागर को लाल सागर से, याद रखना है। देखो ये भी जो यूपी टेट हुआ था अभी जूनियर वाला, उसमें भी पूछा गया था भूमध्य सागर को लाल सागर से ही जोड़ती है, कौन सी? स्वेज नहर, है ना, इसमें। और स्वेज नहर किसके लिए प्रसिद्ध है? कोयले के लिए या तेल के लिए, ये भी आप देख लेना, इसमें पूछा जाएगा इसमें। इसके बाद आगे क्वेश्चन है 103, कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है? बाल्टिक सागर, तो ये हो जाएगा आपका कील नहर आपका हो जाएगा। देखो बाल्टी में क्या पड़ी है, क्या डुबो दी हमने, क्या छोड़ी उसमें पानी में, कील छोड़ दी। इस तरीके से आपका करना इसमें। ये हो ही गया हमारा पनामा, प्रशांत और अटलांटिक महासागर, स्वेज का हो ही गया, भूमध्य सागर को लाल सागर से, कील हो ही गया हमारा, कील कहाँ पे छोड़ी हमने, बाल्टी में, है ना, इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे ये फिर से वही क्वेश्चन आ गया, कभी कंफ्यूजन नहीं होगा आपको इसमें। देखो कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, तो 104 का जो आंसर होगा इसमें, इसका आंसर होगा आपका डी ऑप्शन देखो, यानी कि ये जो है सुमेलित नहीं है, ये गलत है। गल्फ स्ट्रीम तो गर्म धारा थी। अब देखो चेक करते एक बार क्या थी, हमने लिखा था ठंडी जलधारा। चेक करो इसको जल्दी से। ओ पे हम क्यों कैली बगुला फाकले किनारा, ठीक है। इसमें ये सभी कैसी धारा है, ये ठंडी जलधारा है। देखो यहाँ पे आपका ये ओखोटस हो जाएगा, ये पेरू हो जाएगा, हम्बोल्ट हो जाएगा। अब देखो इसके बाद यहाँ पे आपका क्यूराइल हो जाएगा, ये कैली, इसके बाद बेगुला, इसके बाद कनारी, फोकलैंड, आपका लेरबोडेर। देखो भाई गल्फ स्ट्रीम तो इसमें आए नहीं कहीं, तो गल्फ स्ट्रीम तो गर्म जलधारा है, ऐसे भी याद रख लेना, गैस से गर्म, ठीक है। इसमें तो ये जो है ठंडी जलधारा नहीं है, गलत कह रहे हैं इसमें। इसके बाद लैरबोडेर चेक करते हैं, देखो लैरबोडेर कहाँ आ गई, ये आ गई, ये ठंडी है, राइट है, बिल्कुल सही बात है। अगुलास और क्यूरोसिया, ये आपका क्यूराइल है, क्यूरोसिया नहीं है, याद रख लेना इसमें, ये भी राइट है इसमें। इसके बाद आपका अगुलास, ये भी राइट है, लेकिन ये गलत है, गल्फ स्ट्रीम गर्म है, ठंडी नहीं है, इसमें तो कहीं भी नहीं आई गल्फ स्ट्रीम, ठीक है। ये ट्रिक आप याद रखना, कभी गलत नहीं होगा आपका। इसके बाद विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ आता है, तो ये आता है आपका फंडी की खाड़ी में, बी ऑप्शन राइट होगा इसमें। इसके बाद आपका ज्वार भाटा की उत्पत्ति में किसका प्रभाव अधिक होता है, दो का प्रभाव होता है, दो के कारण ही आता है आपका, एक तो आपका सूर्य और चंद्रमा के कारण, लेकिन सबसे ज़्यादा पूछा, अधिक पूछा ना इसमें, अधिक, तो अधिक जो आता है इसमें 106 का जो आंसर होगा इसमें ये हो जाएगा आपका इसमें चंद्रमा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखो ये इसमें बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपसे पूछा जाए कि ज्वार भाटा का कारण, तो ये जो है किसके कारण, ये आकर्षण के कारण आते हैं, तो ये सूर्य और चंद्रमा के। किसका सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है, ये आपका चंद्रमा का। इसके बाद अब आगे है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भरंस घाटी से होकर बहती है। 107 का, 107 का जो आंसर होगा इसमें ये होगा आपका सी ऑप्शन, यानी कि आपका नर्मदा नदी। और देखो नर्मदा ताप्ती ये कहाँ से निकलती है, अमरकंटक की पहाड़ियों से, मध्य प्रदेश से। और ये कहाँ पे चलती है, ये चलती है आपकी पश्चिम की ओर। कहाँ पे गिरती है, अरब सागर या आपका खंबात की खाड़ी में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। देखो यहाँ से निकलती है और यहाँ से चलती है, ऐसे ऐसे यहाँ पे आपका गिरती है। और जो बाकी यहाँ पे नदियाँ हैं ये सभी आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। सारी गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र ये सारी, ठीक है, हीराकुंड, कृष्णा, कावेरी, ये सभी, ठीक है। इसके बाद आगे यहाँ पे किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहा जाता है, नील नदी का जो वरदान कहा जाता है, कहा जाता है मिस्र की सभ्यता को। डी ऑप्शन इसमें राइट होगा इसमें। इसके बाद आपके आगे वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व कौन सा है? तो ये स्थायी जो तत्व है ये है आपका जलवाष्प, इसमें डी ऑप्शन राइट होगा। और देखो इसके अलावा देखो ये जो है ना आपका कार्बन डाइऑक्साइड है, जलवाष्प है, ये ग्रीन हाउस ग्रीन हाउस इफेक्ट का कारण भी यही है आपका। इसके बाद वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा गैस विद्यमान है? देखो सबसे ज़्यादा पूछा है, सबसे ज़्यादा आपको पता है नाइट्रोजन है। कितना है आपका यहाँ पे? तो ये है भाई आपका अठहत्तर परसेंट है, ठीक है। ऑक्सीजन कितना है? तो ये है आपका बीस पॉइंट नाइन फाइव परसेंट, लगभग आपका इक्कीस परसेंट। कार्बन डाइऑक्साइड है आपका जीरो पॉइंट जीरो थ्री से लेके जीरो पॉइंट फोर परसेंट तक। ये पूछा जा चुका है, इसी वजह से मैं लिख रहा हूँ आपका। ऑर्गन कितना है? ये आपका zero point nine three percent, चारों देख लेना इसमें। इसके बाद आगे यहाँ पे कौन सी ग्रीन हाउस गैस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? बहुत बार कर चुके इसको, तो ये इसका ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन, कार्बन डाइऑक्साइड है ना इसमें। इसके बाद वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्नलिखित में से किसमें अधिक होता है? तो आप मुझे कमेंट करके बताना, सभी को इसका आंसर मालूम होगा, मौसम संबंधी परिवर्तन या घटना। इसके बाद ओजोन परत कहाँ पे अवस्थित है? तो ये है आपका समताप मंडल में, जहाँ पे जो है आपका क्या उड़ते हैं, वायुमंडल, वो आपका वायुयान है, आपके हवाई जहाज है, ये उड़ते हैं इसमें। क्षोभमंडल में क्या होती है? तो इसको कहते हैं ट्रोपोस्फीयर कहते हैं, है ना। यहाँ पे क्या होती है? मौसम संबंधी घटनाएं। इसके बाद आगे वायुमंडल में अचानक आने वाली कमी किस परिघटना की सूचक है? जल्दी से कमेंट करना 114 क्वेश्चन के लिए, जल्दी से कमेंट करना इसका आंसर क्या होगा। जो सूचक है ये है आपका स्वच्छ मौसम का। इस पे मैंने एक जो है वीडियो डाला है ज्योग्राफी का करके, प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से ये पूरा टॉपिक आपका वायुमंडल है, दाब आपका भूकंप है, आपकी सारी जो जितने भी संबंधी घटनाएं हैं आपको उसमें वीडियो आपको मिलेगा, वहाँ से आप कर लेना इसको अगर आपने अभी तक क्लियर नहीं किया। इसके बाद वायु दाब को किस यंत्र से मापा जाता है? सभी को मालूम है इसका आंसर, वायु दाब का हो जाएगा बैरोमीटर, दाब बै से बैरोमीटर हो जाएगा इसका। इसके बाद डोल ड्रम या शांत पेटी का विस्तार ये कहाँ पे है? ये आपका भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र होता है, यानी कि आप कह सकते हैं इसको जीरो डिग्री से पाँच डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी, इसका आंसर होगा 116 का डी ऑप्शन। इसके बाद 117 चीखता साटा पवनें कहाँ पर भाव जो है आपका प्रवाहित होती है, कहाँ पे चलती है? चीखता साटा है ना, 117। 117 का जो आंसर होगा ये होगा आपका 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के पास, इसका ऑप्शन होगा बी। और देखो अपना जो हिंदी का जो टेस्ट होता है उसको रेगुलर दिया करो, बाकी चैनल पे भी आपको तैयारी करा जाएगी, वहाँ से भी आप हेल्प लेना। और सबसे ज़्यादा आपके पास हिंदी, रीजनिंग और आप जीके, इस पे फोकस करना है आपको, तभी आप एग्ज़ाम में अच्छा कर पाओगे। देखो ये जो समय है ना अभी आपके पास 10 से 12 दिन का, इसको अच्छे से प्रयोग करिए और अच्छे से अपनी तैयारी करके फिर सीट निकालिए। धन्यवाद आप सभी का।